Hello and welcome to YCZ classes once again. Students, आज हम carbon and its compound chapter को कंटिन्यू करते हुए जो प्रीवियस लेक्चर हमारा रहा था chains, branches and you can say rings, बेटा उसमें आप ध्यान देना कि मैंने आपको कहा था कि Chains, branches and Rings में हमने ये बात डिस्कस की थी कि जो एल्केन्स हैं यानी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की कुछ एग्जांपल्स मैक्सिमम हमने ली थी। तो उसके बाद अनसैचुरेटेड में भी हमने बेंजीन भी आ, का भी एग्जांपल आपको बताया था जिसमें आपको डबल बॉन्ड भी देखने को मिला था साइक्लिक कंपाउंड में, ठीक है। बेंजीन एक साइक्लिक या रिंग कंपाउंड है, ठीक है, कार्बन कंपाउंड है यानी हाइड्रोकार्बन है। तो एक्चुअली आपने देखना है कि ये लीनियर Chains, ब्रांच Chains और साइक्लिक Chains यानी रिंग कंपाउंड्स वो आपको बेटा एल्केन्स के भी मिल सकते हैं, एल्केन्स के भी मिल सकते हैं और आपको एल्काइंस के भी मिल सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा ये आप ध्यान करना। जैसे चलिए एल्केन्स हमने डिस्कस कर ही लिया, हम एल्कीन्स की बात करें, इसका स्ट्रेट चेन बताएं तो मान लीजिए मैंने एक दो तीन चार कार्बन्स ले लिए यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे मैं डबल बॉन्ड कहीं पे भी प्लेस करता हूँ। सपोज कीजिए कि मैंने डबल बॉन्ड को जो है यहाँ पे प्लेस किया है। अब आप देख रहे हैं सिचुएशन कि ये टर्मिनल कार्बन एटम जो है बेटा ये सिंगल बॉन्ड कर रहे हैं, तो मैंने आपको बता रखा है कि अगर टर्मिनल कार्बन सिंगल बॉन्ड करते हैं फटाफट से उनकी वैलेंसी को सेटिस्फाई करने के लिए कितने कितने हाइड्रोजन्स दे दो, तीन तीन हाइड्रोजन्स दे दिए, तीन और एक, तीन और एक चार, तीन और एक चार, ठीक है। अब आप देखिए मिडल एलिमेंट्स को, बेटा मिडल एलिमेंट्स दोनों जो हैं ये भी यहाँ से दो और यहाँ से एक, यानी दो और एक तीन बॉन्ड बना रहा है। बेटा ये एलिमेंट भी आपका क्या कर रहा है, यहाँ से दो और यहाँ से एक, एक बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। तो कुल मिला के मैं यहाँ पे बात करूँ कि मिडल एलिमेंट्स की जो वैलेंसी है वो तीन बन रही है, ठीक है, दो डबल बॉन्ड और एक सिंगल बॉन्ड। तो both these elements are short of one valency, so you will complete this valency or satisfy this valency of these two carbon atoms by giving them the required number of hydrogen, that means one one hydrogen atom. Okay, आप इसको भी एक हाइड्रोजन देंगे और इसको भी एक हाइड्रोजन देंगे, समझ आ रही बात। जैसे दो तीन चार, दो तीन और चार, ठीक है, यहाँ पे तीन और एक चार, तीन और एक चार टर्मिनल्स के साथ ऑलरेडी है। कहने का मतलब यह है कि ये भी एक स्ट्रेट चेन कार्बन कंपाउंड है, straight chain unsaturated carbon compound है, लेकिन ये, ठीक है, स्ट्रेट चेन एल्कीन है, ये स्ट्रेट चेन या लीनियर चेन एल्कीन है ये, जिसका नाम आप क्या बताएंगे, चलिए वन टू थ्री फोर। बेटा अब हम नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा रहेगा ना, आज जो हम होमोलोगस सीरीज वगैरह पढ़ेंगे उसके बाद, और फंक्श-, फंक्शन ग्रुप होमोलोगस सीरीज जो हम पढ़ेंगे उसके बाद आपका नॉमेनक्लेचर ही रहेगा, ठीक है, कि हम किस तरह से कंपाउंड का नाम बनाते हैं, ठीक है, किस तरह से आप कंपाउंड का नाम बता सकते हो, समझ आ रही बात। तो चलिए यहाँ पर आपको वन टू थ्री फोर मैंने आपको थोड़ा सा बताया है, आईयूपीएसी के कुछ बेसिक रूल्स बताए थे मैंने आपको।
रूल्स मीन्स के जैसे कार्बन वन को क्या पढ़ें, टू को क्या पढ़ें, थ्री को क्या पढ़ें, मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको बताई हुई है ये बात। वो आपने याद रखा होगा कि यहाँ पर हमारे पास चार कार्बन्स आ रहे हैं, तो आप चार कार्बन्स को कहते हो ब्यूट। क्या कहते हो बेटा? Word root but. Word root मतलब नंबर ऑफ कार्बन्स। अब रही बात कि सुफिक्स, वर्ड रूट के बाद जो भी चीज़ हम लगाते हैं that is called suffix. आप ध्यान करो तो सुफिक्स यहाँ पे आएगा। सुफिक्स बेटा प्राइमरी भी होता है, सेकेंडरी भी होता है, वो मैं अभी आपको बताऊंगा आगे आगे, लेकिन फिलहाल जो यहाँ पर आएगा ना वो प्राइमरी सुफिक्स ही आएगा। देखो प्राइमरी सुफिक्स का मतलब है कि जो सुफिक्स पहले वर्ड रूट के साथ जुड़ा है, ठीक है। सेकेंडरी का मतलब जो बाद में इनडायरेक्टली वर्ड रूट के साथ है, इनडायरेक्टली मतलब उसकी डायरेक्ट अटैचमेंट होगी प्राइमरी सुफिक्स के साथ, और वो प्राइमरी सुफिक्स जो है वो वर्ड रूट के साथ जुड़ा होगा। तो हम डिटेल डिस्कशन करेंगे इनकी आगे आगे, आप देखते जाओ, ठीक है। तो ब्यूट आपने बताया सुफिक्स के लगाएंगे, सुफिक्स बॉन्डिंग पे लगेगा, और बॉन्ड यहाँ है सिंगल और डबल। सिंगल बॉन्ड को तो हम ए एन ई एन देते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड बेटा प्रेजेंट है इसलिए हम यहाँ पे सुफिक्स डबल बॉन्ड के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे, और डबल बॉन्ड के लिए मैंने सुफिक्स आपको बताया था ई एन ई इन लगाते हैं। तो फटाफट से आप यहाँ पर लिखेंगे ब्यूटीन, क्या नाम होगा इसका बेटा? ब्यूटीन। लेकिन देखिए जैसे जैसे हम आगे नॉमेनक्लेचर पढ़ेंगे तो अगर ये ठीक है, this is this is the IUPAC name of name of this compound, but अगर आप कहेंगे कि एग्जैक्ट बताइए आईयूपीएसी नेम, एक्चुअल एग्जैक्ट, मतलब so far as the position of the carbon atoms is concern, तो तब आपको यहाँ पे क्या करनी पड़ती है बेटा, नंबरिंग करनी पड़ती है, ठीक है। आगे हम इसको पढ़ेंगे, अभी फ़िलहाल मैं थोड़ा सा इस कंपाउंड के नाम की बात के मुताबिक जो है इसको बता रहा हूँ, अदरवाइज़ हमें ये नॉमेनक्लेचर में पढ़ना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हमारा फर्स्ट जो काम होता है कंपाउंड का नाम देने के लिए, हम नंबरिंग करते हैं। तो नंबरिंग में आपने क्या ध्यान रखना है, जैसे यहाँ पर बॉन्डिंग सिंगल और डबल है ना, तो आपने डबल बॉन्ड को यहाँ पे प्रायोरिटी देनी है। मतलब क्या प्रायोरिटी देनी है कि जिस भी साइड से, चाहे आप यहाँ लेफ्ट से जाएं या राइट से जाएं, आपके डबल बॉन्डेड वाले कार्बन को नंबर नीरेस्ट आना चाहिए, ठीक है, लोएस्ट नंबर आना चाहिए, मतलब वो आप आपकी नंबरिंग वाली साइड से नज़दीक पड़ना चाहिए। चलिए अगर मैं यहाँ से आता हूँ, देखो ये पहली चीज़ बेटा, ये डबल बॉन्ड जो है इन दो कार्बन्स के बीच में क्या है, कॉमन है, ये इसके लिए भी यूज़ हो सकता है, इसके लिए भी यूज़ हो सकता है। अब देखिए अगर मैं यहाँ से आता हूँ राइट से लेफ्ट की तरफ, ये वन, ये टू, तो फिर ये थ्री, तो मुझे डबल बॉन्ड कहाँ मिलेगा, मैं यहाँ से आ रहा हूँ, ये डबल बॉन्ड इसके साथ मानी जाएगी, तो मुझे डबल बॉन्ड टू पे मिल रहा। अगर मैं लेफ्ट से राइट राइट की ओर जाऊँ, आप एरो को देखिए, अगर मैं लेफ्ट से राइट की ओर जा रहा हूँ तो ये वन कार्बन एटम, ये टू, तो फिर भी मेरे पास फिर ये डबल बॉन्ड जो है ये इसके साथ मानी जाएगी, तो तब भी मुझे जो है बेटा कि जो ये आपका डबल बॉन्ड है ये मेरे पास दोनों साइड से कार्बन एटम नंबर टू के साथ ही लिंक्ड मिल रहा है, तो नो प्रॉब्लम, आप यहाँ पे नंबरिंग जो है वो या तो लेफ्ट हैंड से भी कर सकते हैं या फिर राइट हैंड, मतलब यहाँ पे सिचुएशन दोनों एंड से सेम है। तो आप कोई से एंड को सिलेक्ट कीजिए, वन टू थ्री और ये फोर। एग्जैक्ट नेम इसका आएगा ब्यूट, वो तो है ही, चार कार्बन है इसमें, वन टू थ्री फोर जो मैंने लगा रखा। ब्यूट और डब, इस वक्त आप लेफ्ट से राइट की ओर जा रहे हो तो ये डबल बॉन्ड किसके साथ मानी जाएगी, इस कार्बन टू के साथ, याद रखना। तो आप ब्यूट के बाद थोड़ा सा हाइफन यूज़ करेंगे, ये नोमेनक्लेचर के कुछ रोल होते हैं, ब्यूट फिर हाइफन और फिर आप बताएंगे पोजीशन, ये डबल बॉन्ड किस कार्बन के साथ आ रही है, कार्बन एटम नंबर टू, तो ब्यूट टू, ओके, फिर हाइफन देंगे आप और फिर आप लिखेंगे डबल बॉन्ड क्या था ये, मतलब कौन सा बॉन्ड था, डबल बॉन्ड था, उसके लिए सुफिक्स क्या लगाते हो आप, ई एन ई इन। तो बेटा इस तरह से ब्यूट टू इन आप इसका एग्जैक्ट आईयूपीएसी नेम पोजीशन के अकॉर्डिंग पूरा करोगे। ये भी आपका आईयूपीएसी नेम है ब्यूटीन, लेकिन ये थोड़ा जनरल सेंस से है, ठीक है। होप कि आपको पता लगा हो। इसी तरह से ये ब्यूटीन, आप पेंटीन, ठीक है, या मान लीजिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, पेंट वन इन लिखिए, पेंट वन इन, ये ब्यूट टू इन है ना, मैं आपको बता रहा हूँ पेंट वन इन। फटाफट से क्या करना है आपने, और लीनियर चैन है ये, लीनियर मतलब स्ट्रेट स्ट्रेट आप कार्बन को जोड़ते चले जा रहे हो, वन टू थ्री फोर और फाइव, एक कार्बन यहाँ पे और दे देते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो देखो बेटा यहाँ पे क्या करना है आपने, पेंट क्या बोला था मैंने, वन इन, वन इन मतलब अगर आपने लेफ्ट से राइट की ओर जाना है यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड प्लेस कीजिए, अगर आपने राइट से लेफ्ट की ओर आना है तो फिर यहाँ पे डबल बॉन्ड प्लेस कीजिए। चलिए मैं लेफ्ट से रही राइट की ओर जाता हूँ तो मैंने यहाँ पे डबल बॉन्ड फटाफट से प्लेस किया, ठीक है। व-, तो यहाँ पे वैलेंसी पूरी करूँगा, दो, तो इसको कितने हाइड्रोजन दूंगा, दो, चार हो गया। ये वाला कार्बन दो और एक तीन बना रहा है, इसको मैं सिर्फ एक हाइड्रोजन दूंगा। ये वाला कार्बन लेफ्ट राइट पे देखो सिंगल सिंगल बॉन्ड कर रहा है, दो वैलेंसीज कितनी काम है इसको, दो, दो हाइड्रोजन दे दो। इस वाले को भी दो काम है, ये भी दो बॉन्ड्स बना रहा है बेटा, इसको भी आप दो हाइड्रोजन्स देंगे। और ये वाला जो है टर्मिनल, ये सिंगल बॉन्ड कर रहा है, इसको आप, मैंने ये चीज़ बताई है पहले आपको, सिंगल बॉन्ड अगर टर्मिनल कार्बन करे तो फटाफट से उसकी वैलेंसी सेटिस्फाई कराओ तीन हाइड्रोजन्स देके, ठीक है। अब देखो बेटा इसका नाम बताएंगे ना आप, कितने कार्बन्स हैं, one two three four five, one, just one minute, one two three four five. लेकिन अब नंबरिंग की बात आएगी तो मैंने आपको बताया था मल्टीपल बॉन्ड को प्रेफरेंस देना है। मल्टीपल बॉन्ड यहाँ पर यूज़ कौन है, डबल बॉन्ड है। अगर मैं यहाँ राइट से लेफ्ट की ओर आता हूँ ना, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये फोर पे मुझे मिल रहा है, फिर ये फोर पे ये डबल बॉन्ड इसके साथ मानी जाएगी। लेकिन अगर मैं लेफ्ट से राइट की ओर जाऊँ बेटा तो ये मुझे वन पर ही तो मिल रहा है, तो मेरे पास, मेरे लिए नज़दीक वन है या फोर है, वन है डेफिनेटली। तो लिहाजा मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये वाला एंड सेलेक्ट करूँगा, ठीक है।
समझ आ रही बात आपको? लेफ्ट से राइट। तो आप इसको बताएंगे नंबर वन, ये बताएंगे नंबर टू, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव। तो इसका नाम आप बताएंगे पांच कार्बन एटम्स है तो वर्ड रूट पेंट आएगा, पेंट मीन्स फाइव, ठीक है। उसके बाद हाइफन देंगे अगर एग्जैक्ट बताना है, कि आप पेंटीन भी बोल सकते हैं, ठीक है, या एग्जैक्ट बताना है तो आप पेंट बताइए, हाइफन लगाइए, उसके बाद किस कार्बन एटम के साथ, ये ये डबल बॉन्ड आप कार्बन एटम वन के साथ मानी जाएगी क्योंकि आप लेफ्ट से राइट की ओर जा रहे हैं ना, तो पेंट वन और क्या बताएंगे आप, ये नहीं, पेंट वन इन, ठीक है। होप कि ये चीज़ भी आपको बेटा क्लियर हुई हो। तो चलिए थोड़ा सा इनका ब्रांच चेन देखते हैं एल्केन्स का। ब्रांच चेन में मान लीजिए आपने क्या किया, आपने लिखा आ, कि ये है आपका, मान मान के चलिए one two three four carbon atoms, ठीक है, या पांच कार्बन्स थे तो एक कार्बन क्या है यहाँ पर नीचे की ओर है, ठीक है, इस तरह से मान लीजिए सी एच थ्री है या C H C two H five है वगैरह, इनको हम सबस्टिट्यूएंट ग्रुप्स बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इनकी वैलेंसी जो है, चलिए डबल बॉन्ड जो है वो आप कहाँ पे यूज़ करेंगे, मान लीजिए यहाँ पर है, ठीक है। तो ये आपको क्या दिखेगा, एल्कीन्स में बेटा ब्रांच्ड चेन कंपाउंड मिलेगा, ठीक है। इसी तरह से इसी तरह से आप रिंग कंपाउंड भी इनका देख सकते हैं, ठीक है, रिंग यानी क्लोज चेन। जैसे मान के चलिए कि मैंने एक ट्राइंगल दे दी यहाँ पे, मैंने कहा था ये ट्राइंगल नहीं है, मैं मैंने मुँह से स्किप हो गई बात। एक्चुअली बेटा ये मैथमेटिकली हम बोल सकते हैं ट्राइंगल। एक्चुअली यहाँ पे इस ट्राइंगल का हमारा यहाँ मतलब है, ये अगर मैं इस तरह से इसको लिखूँ ना, बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन इसी तरह से करूँ, ये साइक्लोप्रोपेन है, मैंने कल प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया हुआ। लेकिन अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, किसी भी जगह पे सपोज कीजिए बेटा मैं यहाँ पे डबल बॉन्ड कर देता हूँ, दो लाइन दे रहा हूँ ना यहाँ पे, एक तो ये ऑलरेडी थी, एक यहाँ पे दे रहा हूँ, बोलता हूँ इसका नाम बताओ, तो आप बताएंगे सर सबसे पहली चीज़ की वर्टिसेस पे क्या है, कार्बन, कितने, तीन वर्टिक्स हैं तो तीन कार्बन्स होंगे। ये कार्बन कितने बॉन्ड्स कर रहा है, इसके साथ कितनी लाइन्स आ रही, दो, ये दो बॉन्ड कर रहा है, दो शॉर्ट है, दो हाइड्रोजन दे दो। ये वाला बॉन्ड कार्बन, ये डबल बॉन्ड इधर और यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, दो और एक तीन, इसको सिर्फ एक हाइड्रोजन दे दो। और ये कार्बन भी बेटा इसी इसी की तरह है, ये भी दो और एक तीन बना रहा है वैलेंसी, इसको भी एक ही हाइड्रोजन दे दो, ठीक है। पहले आपने वैलेंसी तीनों कार्बन की सेटिस्फाई की, अब नाम बताना है ना, अब हम क्या लगाएंगे रिंग कंपाउंड्स में, क्या शुरू करते हैं हम नाम, साइक्लो, क्या बोलते हैं, साइक्लो। अब वर्ड रूट क्या है, वर्ड रूट का मतलब पता है, फटाफट से वीडियो को पॉज करके बताइए। Word root means number of carbon atoms, तो number of carbon atoms one two three तो है, तो साइक्लो प्रॉप, प्रॉप मतलब तीन कार्बन्स। अब देखिए यहाँ सिंगल सिंगल बॉन्ड तो है, लेकिन एक जगह डबल बॉन्ड, मल्टीपल बॉन्ड है ना, तो उसी को प्रेफरेंस देंगे। तो हम इसको लिखेंगे साइक्लो प्रॉप इन, साइक्लोप्रोपीन, या अगर आपने स्पेसिफिक नेम बताना है इसका, एक्चुअल बताना है तो साइक्लोप्रॉप वन इन बोलेंगे। फिर आपको या तो यहाँ से या तो यहाँ से नंबरिंग करनी है, समझ आ रही बात, या तो वन टू थ्री या यहाँ से वन टू थ्री। तो आपको दोनों केसेस में वन कार्बन के साथ ही डबल बॉन्ड मिलेगा। तो साइक्लोप्रोपीन बोलो जनरली या साइक्लोप्रोप वन इन बोलो, ठीक है। होप कि आपको ये भी बेटा पता लगा हो। चलिए नेक्स्ट डबल बॉन्ड में एल्कीन में आपका इस तरह से साइक्लिक कंपाउंड कहता हूँ मैं आपको। मान लीजिए कि ये, ये क्या था मेरा एल्केन्स में साइक्लोब्यूटेन, लेकिन यहाँ पर क्या है ये, सपोज कीजिए कि मैं यहाँ पे डबल बॉन्ड देता हूँ, ठीक है, ये कार्बन, ये कार्बन, ये भी, ये भी कार्बन, ठीक है बेटा। ये कार्बन आपको देख रहा, दिख रहा है कि ये दो बॉन्ड्स कर रहा है, दो वैलेंसीज शॉर्ट है, दो बॉन्ड शॉर्ट है तो दो हाइड्रोजन दे दो। ये भी इसी की तरह है, ये भी दो बॉन्ड बना रहा है, चलिए इसको भी दो हाइड्रोजन दे दो। लेकिन ये कार्बन और ये कार्बन जो है बेटा ये तीन बॉन्ड्स बना रहे हैं, देखो यहाँ डबल यहाँ सिंगल, कितना हो गया तीन, इस इनको सिर्फ एक हाइड्रोजन चाहिए। ये भी यहाँ ये वाला कार्बन भी नीचे की तरफ कर रहा है डबल और यहाँ की तरफ कर रहा है सिंगल, तो इसको भी हम एक ही हाइड्रोजन देंगे। तो आप इसको क्या बोलेंगे, साइक्लो क्लोज तो ये है साइक्लो और ब्यूट मतलब चार कार्बन, साइक्लो ब्यूट और डबल बॉन्ड है ना, तो वन इन भी बोलोगे या साइक्लो ब्यूटेन बोलोगे, ठीक है। होप कि आपको ये क्लियर हो। चलिए बेटा आगे चलते हैं, थोड़ा सा अल्काइंस में देखेंगे, ठीक है। इसी तरह से आपको अल्काइंस में भी ये Chains, branches और Rings मिलेंगे। तो एल्काइंस का जहाँ तक सवाल है, आप अपनी कॉपी पे देखिए, लिखिए पेन उठा के। बेटा अगर मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि आप लिखिए, इनका फार्मूला बताइए पहले, ठीक है। मैंने आपको बताया हुआ C N H two N minus two और एल्कीन्स का था C N H two N, C N H two N alkenes का, और एल्काइन का C N H two N minus C N H two N plus two, इनका है C N H two N minus two, ठीक है। तो यहाँ पे आप बताएंगे कि अगर आप, और एन का वैल्यू कहाँ से शुरू होता है इन दो में, एल्कीन अल्काइंस में टू से, एल्काइंस में वन से, लेकिन एल, एल्कीन और अल्काइंस में टू से शुरू होती है वैल्यू एन की, ठीक है। तो अगर हम बेटा यहाँ पे एन का वैल्यू टू करें तो आपको पता है कि वो हमको मिलता है सी टू एच टू, और एन का वैल्यू थ्री डालें तो वो मिलता है हमारे पास सी थ्री। तो एक दो तीन carbon, C three H two into N, two three ज़ा सिक्स, सिक्स माइनस टू कितना होता है, सिक्स माइनस टू होता है फोर, मतलब चार हाइड्रोजन्स। चार हाइड्रोजन्स है तो टर्मिनल वाले को कितना दोगे आप, ठीक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, तो ट्रिपल बॉन्ड या तो आप यहाँ पर दे दीजिए बेटा या यहाँ पर दे दीजिए, ठीक है। चलिए मैंने यहाँ पे दे दिया। अब ये कार्बन क्या करेगा, तीन और एक चार, इसकी वैलेंसी एक कम है ना, एक एक ही हाइड्रोजन, तीन नहीं बेटा, एक हाइड्रोजन उसको दोगे आप, ठीक है। इसको कितना हाइड्रोजन दोगे आप, तीन, एक हाइड्रोजन दोगे, सॉरी एक हाइड्रोजन। चलिए उसके बाद आप लिखोगे नेक्स्ट इस वाले को, ये इसको कोई हाइड्रोजन नहीं देंगे आप, क्यों, देखो इस लेफ्ट साइड में ये तीन बॉन्ड, राइट साइड में ये एक बॉन्ड, यानी तीन और एक चार, इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई है। इस वाले कार्बन की अगर आप बात करोगे तो ये सिंगल बॉन्ड ही जितना कर रहा है, तो सिंगल बॉन्ड में मैंने आपको कहा कि टर्मिनल अगर कार्बन है सिंगल बॉन्ड कर रहा है तो फटाफट से इसको तीन हाइड्रोजन दे दो, तीन और एक चार, इसकी वैलेंसी भी सेटिस्फाई हो जाएगी। तो बेटा देखो आप इसी तरह से ये तो तीन कार्बन्स के लिए, तो आप फटाफट से इसका बताएंगे सर प्रॉप और क्या बोलेंगे propyne, Y N E yne, Y N E yne कैसे बताया आपने, कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड जो है ना बेटा, ट्रिपल बॉन्ड के लिए मैंने बताया सुफिक्स क्या लगता है, वाई एन ई आइन लगता है, तो प्रोपाइन आपने बता दिया।
चलिए इसको हम एन प्रोपाइन भी बोलते हैं। जैसे मान लीजिए पीछे आपका ब्यूटेन आया था ना, ब्यूटीन आया था ना, उसको आप एन ब्यूटीन भी बोल सकते हो। आपका ब्यूटेन आया था ना, उसको आप एन ब्यूटेन भी बोल सकते हो, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखना, एन ब्यूटीन, एन ब्यूटेन, ठीक है, और आप यहाँ पर एन ब्यूटाइन वगैरह करके, एन मतलब नॉर्मल, जो कि स्ट्रेट मतलब चैन हमारा बढ़ रहा है। अब आप एक दो तीन चार कार्बन दे रहे हो, तो मतलब स्ट्रेटली आपका चैन जो है वो क्या रहा, ग्रो कर रहा है, तो that is why it will be known as normal, मतलब नॉर्मली ये ग्रो कर रहा है। That's why हम यहाँ पे लिखते हैं इसको एन ब्यूटेन, ये अगर सिंगल बॉन्ड है तो, डबल बॉन्ड है तो एन ब्यूटीन, ठीक है, यानी एन एल्कीन। समझ आ रही बात आपको? तो अगर पेंट पेंट में लिखना पाँच कार्बन में, तो अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो एन पेंटाइन वगैरह बोलेंगे आप इसको, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा देखिए कि सपोज कीजिए मैंने यहाँ पे क्या किया, ट्रिपल बॉन्ड, आप बताएंगे सर यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लगाइए, देखो ज़रा हम यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड हाँ बिल्कुल लगा सकते हैं, ये आ गया तीन और एक चार, तीन और चार, लेकिन तब आपको क्या करना पड़ेगा बच्चे, इन दो कार्बन्स के लिए फिर इन दो कार्बन्स के साथ कोई भी हाइड्रोजन आपको नहीं प्लेस करना है, क्योंकि इनकी वैलेंसी जो है वो सेटिस्फाई हो रही है, तीन और एक चार, तीन और एक चार, समझ आ रही बात, ये तीन और एक चार, तीन और एक चार, इन दो कार्बन्स की। रही बात इन दो कार्बन्स की, ये टर्मिनल है, सिंगल बॉन्ड कर रहे हैं, फटाफट से दे दो इनको तीन तीन हाइड्रोजन, ठीक। अब नाम की बात आएगी, राइट लेफ्ट से जाओगे वन टू थ्री, चलिए नाम आप कर भी सकते हो, या फिर हम नामनक्लेचर में आगे पढ़ेंगे भी, ठीक है। यहाँ पे हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। वन टू थ्री, तो यहाँ से आए तो टू पे ट्रिपल बॉन्ड, वहाँ से आए वन टू, ये वाली बॉन्ड इधर आएगी टू पे, दोनों साइड सिचुएशन सेम है। तो बेटा इसका नाम आप बताओगे ब्यूट, क्या बोलोगे, ब्यूट और ब्यूटाइन बोलोगे सबसे जनरल नाम। अगर पर्टिकुलरली बताना है तो ब्यूट और फिर बोलोगे आप टू, टू के साथ, यानी वन, इसको टू मिला ना, इसको थ्री, इसको फोर, तो but two yne, but two yne. तो कहने का मतलब ये है कि ये हम स्ट्रेट चेन कंपाउंड्स इनके इस तरह से डिस्कस करते हैं। अच्छा, अब हो गए इनके लीनियर चेन, स्ट्रेट चेन्स के बाद में ब्रांच चेन्स। ब्रांच चेन आप इसी तरह से कर कीजिए ना, वन टू थ्री, तो कहीं यहाँ से आप क्या करेंगे, ब्रांच कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड नहीं दे नहीं दे सकते, तीन चार पाँच हो जाएगी इस कार्बन की वैलेंसी। फिर आप ट्रिपल बॉन्ड कहाँ पे दे दीजिए, या तो कहाँ पे देंगे आप, यहाँ पे भी देंगे तीन चार, ना ही इधर आप दे सकते हैं बेटा ट्रिपल बॉन्ड, ना ही आप यहाँ पे दे सकते हैं। हाँ, फिर यहाँ पे भी नहीं दे सकते, कहाँ पे, इधर इस जगह पे आप ऐसा कीजिए, यहाँ पे तीन चार, क्योंकि फिर अगर आप इधर इधर या इधर ट्रिपल बॉन्ड करेंगे ना बेटा, तो आपका इस वाले कार्बन का वैलेंसी ज़्यादा हो जाएगा। लिहाजा आप इसके बदले में नेक्स्ट स्ट्रक्चर लिखिए, ठीक है, नेक्स्ट स्ट्रक्चर लिखिए आप इसके बदले में, वो आप यूँ इस तरह से लिखेंगे। मान लीजिए कि आपने लिया वन, ये लिया टू, ये लिया थ्री, ये लिया फोर, ठीक है, ये लिया आपने फाइव तक, ठीक है। तो ट्रिपल बॉन्ड सपोज कीजिए कि आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है, आपको थोड़ा सा कार्बन बढ़ाना पड़ेगा। तो अब ट्रिपल बॉन्ड दे दी और नेक्स्ट में कह रहा था कि ये ब्रांच था बेटा, तो चलिए ऐसा करते हैं यहीं तक रखते हैं इसको, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, ब्रांच डालेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। यहाँ से और आगे ले जा सकते हैं आप, समझा रही बात, अपनी ब्रांच को, या फिर ऐसे ले सकते हैं अगर कम्प्लेक्स बनाना है तो। कहने का मतलब यह है कि देखो यहाँ पर बेटा ये लीनियर चेन था आपके पास, इसमें कुछ नीचे की तरफ जो है आपका एक और ब्रांच जो है वो देखने को मिल रहा है, ठीक है। वैलेंसी तीन चार, इसी तरह से एक दो तीन इसकी है, एक लगेगा वगैरह, आप हाइड्रोजन देकर इस इनकी वैलेंसी जो है वो पूरी कर सकते हो। तो कहने का मतलब कि ब्रांच चेन कंपाउंड्स भी आप बता सकते हो एल्काइंस में, ठीक है। अब है इनका रिंग कंपाउंड एल्काइंस में या क्लोज चेन कंपाउंड्स। तो इनका रिंग कंपाउंड्स में आप जो बताएंगे, जैसे मान लीजिए फिर से साइक्लोप्रोपेन था, अभी साइक्लोप्रोपेन भी मैंने बना कर दिया, लेकिन बेटा अगर हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे अगर हम ट्रिपल बॉन्ड दे देते हैं किसी भी जगह पे, यहाँ पे, यहाँ पे या यहाँ पे, तो आपको मालूम है यहाँ पर तीन कार्बन्स हैं, तीन वर्टिसेस पर, तो लेकिन यहाँ पर फिर क्या होगा, ये ये कार्बन कितने बॉन्ड कर रहा है, इधर नीचे की तरफ बेटा तीन, इधर की तरफ एक, इसको कोई हाइड्रोजन नहीं देंगे आप। ये वाला कार्बन जो है ये दो ही बॉन्ड बना रहा है, एक ये और एक ये, इसको आप दो हाइड्रोजन फटाफट से दे दीजिए। और ये कार्बन भी इसकी ही तरह है, ये और ये, ठीक है, ये भी तीन बॉन्ड इधर के लिए बना रहा है, एक बॉन्ड इधर, तीन और एक चार, इसको भी कोई हाइड्रोजन नहीं देंगे आप। अगर हाइड्रोजन आप देंगे तो वो सिर्फ इस कार्बन को, तो इसको क्या बोलेंगे आप, इसको बोलेंगे आप साइक्लो क्लोज, तीन कार्बन के लिए प्रॉप, तीन कार्बन के लिए प्रॉप बोलेंगे, और ट्रिपल बॉन्ड है तो वाई एन ई आइन बोलेंगे, साइक्लोप्रोपाइन, ठीक है बेटा। इसी तरह से अगर आपने साइक्लोब्यूटाइन लिखना होगा तो आप ये इस तरह से बॉन्ड लाइन नोटेशन डालेंगे चार कार्बन्स का। यहाँ पे, यहाँ पे जहाँ पे आपको मर्जी है वहाँ पे फ़िलहाल आप देखने के लिए, जैसे मान लीजिए ये एक, ये दो और ये एक तीन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, इसको आप बोलेंगे साइक्लो, चार कार्बन्स के लिए ब्यूट और ट्रिपल बॉन्ड के लिए Y N E yne, cyclobutyne, ठीक है बेटा। इसी तरह से आप बोल सकते हो साइक्लोपेंटाइन भी, ठीक है, ये इस तरह से साइक्लो क्लोज्ड ये भी, ओ ये साइक्लो हेक्साइन हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर आपने दे दिया, ये कार्बन जो है ये कार्बन करेगा तीन बॉन्ड यहाँ नीचे एक ऊपर, ये कार्बन भी तीन इधर एक इधर, इसको भी कोई हाइड्रोजन्स नहीं देंगे आप। हाँ, जो ये वाला कार्बन होगा ये एक और एक दो बॉन्ड्स बना रहा है सिंगल, इसको दो हाइड्रोजन्स देंगे आप। ये वाला जो है ये भी आपका कितना कर रहा है, समझा रही बात आपको, एक और एक दो बॉन्ड बना रहा है, इसको भी दो हाइड्रोजन्स दे दीजिए। ये कार्बन भी आपके दो हाइड्रोजन्स बना रहा है, दो बॉन्ड्स बना रहा है, दो हाइड्रोजन्स दे दो। ये कार्बन जो है ये आपका सिंगल बॉन्ड, ये इसको भी दो हाइड्रोजन दे दीजिए, ठीक है। तो इसको आप बोलोगे साइक्लो, साइक्लो हेक्स आइन, साइक्लोहेक्साइन। तो या फिर आप बोलेंगे पेंटाइन में इस तरह से मान लीजिए यहाँ पे आपने ट्रिपल बॉन्ड डाल दी तो इसको carbon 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 carbon, पांच कार्बन, साइक्लो क्लोज्ड, पेंट पांच कार्बन और ट्रिपल बॉन्ड के लिए वाई एन साइक्लो पेंटाइन, ठीक है बेटा। तो इस तरह से कुछ ये प्रीवियस जो हमने Chains, branches और कंपा रिंग कंपाउंड्स के बारे में कल के लेक्चर में डिस्कस किया था, उसकी एडिशन में कुछ ये बातें और थी जो मैंने आपको बेहतर समझा बताना, ठीक है। तो थोड़ा सा हम जो है आज और पढ़ते, लेकिन हमारा लेक्चर जो है थोड़ा सा लंबा हो गया, ठीक है। तो बेटा आज के लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे कि जो हमारा कल का लेक्चर था Chains, branches और Rings, उसी को हमने थोड़ा सा आगे लिया है। कुछ और एग्जाम्पल जो है हमने आज इसकी डिस्कस की हुई। आप अपनी कॉपी पेन को साथ में हमेशा रखते रखिए और इनकी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। इन केस कोई भी दिक्कत आती है आप मुझे बताइए। तो बेटा आज के लेक्चर में इतना ही पढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो आ, उसका फंक्शनल ग्रुप और होमोलोगस सीरीज़ वगैरह पढ़ेंगे। तो आज के लेक्चर में बेटा इतना ही। होप कि आपको पूरा लेक्चर समझ में आया हो। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो इतना ही आज के लेक्चर में बेटा। Good bye, take care, stay fit and stay safe.